नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आपके सवालों का जवाब लेकर, यानी सवाल आपके जवाब हमारे। बड़ी संख्या में आप सभी दर्शकों के प्रश्न प्राप्त हुए हैं, एक से बढ़कर के एक प्रश्न, वो प्रश्न जो सार्वभौमिक थे उन्हें लेकर के आप सबके सम्मुख हाजिर हुआ हूं, बड़ी संख्या में लेकर के हाजिर हुआ हूं। आइए एक एक करके आपके सवालों का जवाब देना प्रारंभ करता हूं, अपने ज्ञानानुसार, अपने सामर्थ्यानुसार। हरम हरिम हरिश्चंद्रम हनुमंतम हलायुधम पंचकम वै स्मरे नित्यम घोर संकटनाशनम। हरम, हर कहते हैं भगवान शिव को, हरिम भगवान विष्णु को कहते हैं। महाराजा हरिश्चंद्र का नाम आप सभी जानते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि हम सबों से कुछ वर्ष पूर्व ही वो रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। भगवान राम से एक वर्ष पूर्व, माफ करिएगा, भगवान राम से एक युग पूर्व उनका जन्म हुआ था। लेकिन सत्य की अपरंपार महिमा कि ऐसा प्रतीत होता है कि वो हमसे कुछ वर्ष पूर्व रहे होंगे। इसके बाद बारी आती है हनुमान जी की, और पांचवें नंबर पर बारी आती है हलायुध बलराम जी की। इन पांचों का नाम प्रातः काल लेने से घोर संकट नाशनम, दिन भर कोई कष्ट, कोई संकट, कोई परेशानी नहीं आती है। कार्यक्रम के प्रारंभ में एक छोटी सी जानकारी मेरी तरफ से होती है, लेकिन आज ये जानकारी एक दर्शक के प्रश्न के आधार पर होगी। ये संतोष कुमार पटेल जी हैं, इन्होंने कहा है कि गायत्री मंत्र का अर्थ बताइए। तो आइए मैं गायत्री मंत्र का पहले तो अर्थ बता देता हूं, फिर इसको, इसका अन्वय भी कर देता हूं आप सबके सम्मुख। भूः भुवः स्वः, भूः कहते हैं सत, भुवः चित्त, स्वः आनंद, सत चित्त आनंद स्वरूप, सृष्टिकर्ता, प्रकाशमान, उस प्रसिद्ध वर्णीय तेज का हम ध्यान करते हैं जो परमात्मा हमारी बुद्धि को सत की ओर प्रेरित करे। अब इसका मैं अन्वय कर देता हूं, अलग-अलग कर देता हूं इसको। त्रिव्याहृति है, उसे तो आपने जान लिया, सत चित्त आनंद। इसके बाद आता है तत्, तत् माने वह, सवितुः सविता देवता, तत् सवितुः भर्गो देवस्य, यहां भर्गो शब्द का अर्थ है उनका प्रकाश, तेज। धीमहि, हम ध्यान करते हैं किसका, धियो यो नः, हमारी बुद्धि को, धियो शब्द हमारी बुद्धि को, यो नः जो हमारी बुद्धि को प्रेरित करे, प्रचोदयात प्रेरित करे, कहां, सत की ओर, सत की ओर हमारी बुद्धि को प्रेरित करे, ऐसे सृष्टिकर्ता प्रकाशमान उस प्रसिद्ध वर्णीय तेज का हम ध्यान करते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
ये प्रश्न है शैलेंद्र सिंह जी का। इन्होंने पूछा है कि पूजा करते समय किस देवता की कितनी बार परिक्रमा करनी चाहिए। वैसे तो मैंने इस प्रश्न का जवाब पूर्व में दिया है, लेकिन आइए एक बार फिर बता देता हूं। एकाचंड्या, एक बार भगवती का, यानी जितनी भी भगवतियां हैं उनकी एक बार प्रदक्षिणा होनी चाहिए। रबौ सप्त, सूर्य नारायण की सात परिक्रमा। तिस्रो दद्यात विनायकौ, तीन बार गणेश जी का। चतस्रो विष्णवोह दद्यात, चार परिक्रमा भगवान विष्णु की। शिवस्य अर्ध प्रदक्षिणा, भगवान शिव की आधी प्रदक्षिणा होती है। अब मान लीजिए कि राम जी की प्रदक्षिणा करनी है तो कितनी करें, कृष्ण भगवान की करनी है तो कितनी करें, तो चार करें। भगवान विष्णु के अनुरूप चार बार उनकी प्रदक्षिणा करें। इसी से सबकी प्रदक्षिणा निकाल लीजिए और करिए। अगला प्रश्न है हिमांशु जी का। इन्होंने पूछा है कि पॉकेट में श्री यंत्र रख सकते हैं, उचित तो नहीं है। प्रायः आजकल ये बड़ा प्रचलन में है कि पॉकेट में लोग हनुमान जी का यंत्र रख लेते हैं, तो श्री यंत्र रख लेते हैं। आप कहां होते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, किस तरह का रहन सहन, क्या सोचते हैं, इस अवस्था में यंत्र आदि चीजों को अपने जेब में नहीं रखना चाहिए। और पर्स प्रायः लोग कहां रखते हैं, पीछे वाले जेब में रखते हैं, तब तो बिल्कुल ही नहीं रखना चाहिए। तो मेरे हिसाब से श्री यंत्र को घर में स्थान दीजिए, पूजा पाठ के स्थान पर जहां आपके पास सबसे बढ़िया जगह जो स्थान है वहां पर श्री यंत्र को घर में रखिए। उससे घर में लक्ष्मी की वृद्धि होगी, मां लक्ष्मी की कृपा बनेगी। जेब में रख करके उसे कम से कम मत घूमिए। अंतु अग्निहोत्री जी ने पूछा है कि संन्यास योग कैसे बनता है। कोई व्यक्ति किसी आध्यात्मिक किताब पढ़कर या किसी महापुरुष या सन्यासी के पास जाकर अपना सब कुछ छोड़कर सन्यासी बन जाता है। वह व्यक्ति कभी कल्पना भी नहीं कर सकता था कि वह सन्यासी बनेगा। ऐसा क्यों होता है? सबसे पहले तो बता दूं, ऐसा नहीं होता है। कोई भी व्यक्ति एकाएक ऐसा कर ही नहीं सकता। सन्यास कोई आम खेल नहीं है, यह पूर्व की जागृति है। निश्चय ही उस व्यक्ति में वो जागृति रहती है, लेकिन सांसारिक बंधनों में बंध करके वो आम सारे काम करता रहता है। और जैसे ही उसके पास वो पहुंचता है और पहुंच करके संन्यास्त हो जाता है। ध्रुव का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ध्रुव तारा। मां ने, कौन सी मां? तो सौतेली मां ने कुछ ऐसे वचन कह दिए जिससे नन्हे पांच वर्षीय ध्रुव का दिल दुखित हो गया और वो भगवान की तलाश में चल पड़े और जंगल की ओर चल पड़े। और वहां पर चलते चलते उनको नारद जी भी मिल गए। ये कितना आसान है, हम घर से निकल जाएं, पांच वर्ष का बच्चा घर से निकल जाए, भगवान की खोज में निकल जाए, और केवल ऐसा नहीं, नारद जी भी मिल जाते हैं।
ये सब पूर्व का है, एकाएक ऐसा कुछ नहीं होता। जन्म कुंडली में अगर देखा जाए तो इसके लिए कई सारे भाव बनाए गए हैं जहां से इस योग का विचार किया जाता है। द्वितीय भाव से, तृतीय भाव से, षष्ठम से विचार करते हैं, सप्तम, नवम से, द्वादश से इस भाव का विचार किया जाता है, दसम से भी इस भाव का, अष्टम से भी इस योग का विचार किया जाता है। इस योग में लग्न को देखना चाहिए, सूर्य चंद्रमा को, गुरु को देखना चाहिए, शनि को देखना चाहिए, राहु और केतु इत्यादि इन्हीं ग्रहों से संन्यास योग का निर्माण होता है। आगे बढ़ते हैं, अरुण कुमार नोनहारे, इन्होंने पूछा है कि पितृपक्ष में घर में देवी देवता की पूजा की जा सकती है कि नहीं? बिल्कुल करनी चाहिए। ऐसा थोड़ी है कि घर में कोई मेहमान आ जाए तो आपके घर के जो पूर्व के आपके माता पिता हैं उनका आप ध्यान न रखें। जरा सोचिए, तो ऐसे ही हो गया कि घर में अतिथि आ गए तो हमारे जो घर के और सदस्य हैं हम उनका ध्यान न रखें, उनका भी उतना ही ध्यान रखना, बल्कि हर दिन के अनुसार उनका ख्याल रखना होगा। दीपिका पटनायक जी ने पूछा है कि अगर भी कोई भी स्तोत्र जो हम पढ़ते हैं अगर गलती हो जाए तो पहले से शुरू किया जाए या फिर वही लाइन ठीक करके गलत होने से इसका फल मिलेगा कि नहीं? बिल्कुल आपको बता दूं कि अपराध सहस्राणि किय क्रियन्ते अहर्निशं मया दासो यमिति माम त्वाम क्षमस्व परमेश्वर या परमेश्वरी। आप जो भी स्तोत्र पाठ इत्यादि कर रहे हो, गलती हो जाए तो बस मन में क्षमा मांगते हुए उसी को ठीक करके फिर आगे बढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। माँ बाप से बात करते हुए अगर गलती हो जाती है तो क्या हम फिर शुरू से अपनी बात उनको बताते हैं? परमात्मा हमारे माता पिता हैं। स्तोत्र का पाठ करना ये जो संस्कृत में होता है उनकी भाषा है, देव भाषा संस्कृत है, उन्हीं की भाषा में हम उनसे उनकी बात करते हुए थोड़ी देर पहले मैंने आपको गायत्री मंत्र का अर्थ बताया। संस्कृत में कठिन है, अगर उसको हिंदी में कर, हिंदी में कर दिया तो ये कितना आसान हो गया। तो ये उनकी भाषा है संस्कृत, हम संस्कृत में उनकी भाषा में उनकी आराधना करते हैं, उनकी प्रार्थना करते हैं, उनसे बात करते हैं। तो जब गलती हो जाए तो फिर उसी बात को ठीक करके आगे बढ़ जाइए। घनश्याम अवस्थी जी ने पूछा है क्या मंदिर जाना जरूरी है? मेरे तो अंतरात्मा में मंदिर है, उसी में पूजा करता हूं। क्या प्राइमरी में ही जीवन भर रहे? नहीं भाई, आप प्राइमरी में तो बिल्कुल ही ना रहिए, प्राइमरी से ऊपर उठ जाइए। सिया राम में सब जग जानी, करऊ प्रणाम जोरी जुग पानी। बिल्कुल कंकण कंकण में शंकर दिखाई पड़ने लगे, फिर आपको मंदिर जाने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं। लेकिन याद रखिए, ये केवल भाषणबाजी में नहीं होनी चाहिए। घर में कुत्ता घुस गया तो ले डंडा ले डंडा उसको मार करके अधमरा कर दिया। याद रखिए कि उस कुत्ते में भी भगवान है। याद रखना है कि अगर आपका कोई अहित भी कर दिया, गाली दे दिया, तो टूट पड़े जब तक मार मार के अधमरा न कर दिया। गाली कैसे दिया तुमने? तो याद रखिए कि वो गाली देने वाला भी कोई अलग नहीं है, वो आपका अंग है। उसी प्रकार जैसे जिह्वा को कई बार दांत काट लेती है, हम दांत को कभी नहीं तोड़ते। निश्चय ही आप प्राइमरी से ऊपर उठिए, और हम सबको इस प्राइमरी जगत से ऊपर उठना है। मंदिर प्रारंभिक सीढ़ी है, निश्चय ही मंदिर प्रारंभिक सीढ़ी है, और उस प्रारंभिक सीढ़ी में ये फूल पत्र इत्यादि जो चीजें हैं ये सब प्रारंभ बिल्कुल प्राइमरी स्टेज है। लेकिन जैसे ही उससे ऊपर के स्टेज में हम पहुंचते हैं, हमें मानव मात्र में भगवान दिखाई पड़ने लगे, पशु पक्षी जीव जंतु हर किसी में भगवान दिखाई पड़ने लगे। ये श्रेष्ठ अवस्था है। उस समय हमें किसी में कोई भेद नहीं दिखाई पड़ता, जो हमारा वो सबका। अगर ऐसा होने लगे तो निश्चय ही आप जीवित रहते गृहस्थ आश्रम में संन्यस्त हो जाएंगे। यही है संन्यास का अर्थ, संन्यस्त हो जाएंगे। और अब आपको परमात्मा को ढूंढने के लिए कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि आपने जान लिया कि कहां है वो हमारे भीतर। आगे बढ़ते हैं। ये सुंदरम अग्निहोत्री जी हैं, इन्होंने पूछा है कि अगर किसी का समय खराब चल रहा हो तो क्या उस समय की गई प्रार्थना उसे भगवान स्वीकार नहीं करते, या उसका फल अच्छा अच्छे समय में वृद्धि करता है? सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपका बुरा फल और आपका अच्छा फल, इसमें परमात्मा कुछ भी नहीं करते। और इस बात का प्रमाण भागवत में मिलता है, जब भगवान कृष्ण ने खुद कहा कि मांगो सब लोग क्या मांगते हो, और भगवती कुंती ने मांगा मुझे दुख दे दो, तो भगवान ने कहा कि बुआ जीवन भर दुख भोगा, अब क्यों दुख मांगती हो? तो कुंती ने कहा कि जब जब दुख होता है तब तुम होते हो। तो भगवान ने कहा वो कौन है? आनंद कंद। भगवान को क्या कहते हैं? आनंद सिंधु सुख राशि। वो आनंद की सिंधु हैं, उनके पास दुख है ही नहीं। तो पहले तो वो दुख नहीं दे सकते, कष्ट नहीं दे सकते, हालांकि वो सुख भी नहीं देते। ये दुख और सुख ये सब हमारे कर्मों का। और मैं फिर से बता दूं, मैं बार-बार आप सबों से कहता हूं कि भाग्य बनाने वाला कोई और नहीं, हमारे भाग्य का नियंता हम खुद हैं। हम ही बनाते हैं अपने भाग्य को और बाद में कहते हैं हमने ऐसा कब किया, जबकि आज का हमारा कर्म ही हमारे कल का भाग्य है। अब यही ध्यान रखना है कि आंख ब-, आंख बंद करके भाग्य बनाएंगे तो कल सबसे पूछते चलेंगे कि हमने ऐसा क्या कर दिया। भैया भाग्य तो आपने बनाया है, आप जानिए आपने क्या किया। आगे बढ़ते हैं।
ये नयन मुनि शर्मा जी हैं, क्या कुंडली में भी अविवाहित योग होता है? देखिए एक छोटी सी बात कहूं, ऐसा कोई योग नहीं होता कि जातक अविवाहित रह जाए। सवाल उठता है कि अगर ऐसा नहीं होता तो फिर ये योग बताया कैसे जाता है? देखिए, एक ही समय में लाखों लोग जन्म लिए, इस योग के कारण कईयों का घर बसा होगा। पहले तो देश, काल, परिस्थिति ये बड़ा मायने रखता है। जिसका विवाह न हो रहा हो, किस कारण से उस व्यक्ति का विवाह नहीं हो रहा है, एक। दूसरा, निश्चय ही दाम्पत्य जीवन खराब होने की स्थिति उत्पन्न होती है जन्म कुंडली में, और फिर अगर उस अवस्था में विवाह होता है तो दाम्पत्य खराब हो जाता है। कुछ परिस्थितियां, मैंने ज्यादातर जहां विवाह नहीं हुआ वहां पर महसूस किया कि वहां की कुछ परिस्थितियां ऐसी भिन्न थीं जिसके कारण विवाह नहीं हो सका। ज्योतिष शास्त्र ने उसको योग बनाया, योग के रूप में घटाया, लेकिन इसका मतलब नहीं। इसीलिए तो मैं बार-बार कहता हूं कि जन्म कुंडली में अगर कमजोर कुछ है तो सब खराब होगा ऐसा जरूरी नहीं है। अब हमारे जैसे ज्योतिषी आपको मिलेंगे, अच्छा चल रहा होगा तो कहेंगे कि ये ये सब अच्छा है, इसके चलते आपका अच्छा हो रहा है, और खराब चल रहा है तो अच्छे को भी फिर बता देंगे कि इसके चलते खराब हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। ये सब हमारे कर्मों के फलस्वरूप घटित होता है और ये ग्रह केवल उसको प्रदान करने वाले हैं। आगे बढ़ जाते हैं। अजित कुमार जी ने पूछा है, एकादशी करने वाले को किस दिन तुलसी में जल देना चाहिए और किस दिन नहीं देना चाहिए? हर दिन जल देना चाहिए। एकादशी से जल देने का क्या लेना देना? नेहा चंदा जी ने पूछा है, सुंदरकांड का पाठ ब्रह्म मुहूर्त में करना चाहिए या सायंकाल? ब्रह्म मुहूर्त में भी कर सकते हैं, सायंकाल भी कर सकते हैं और मध्याह्न में भी कर सकते हैं। जब आपके पास उचित समय हो तब करिए। नीना शर्मा जी ने पूछा है कि हमने सुना है कि जिस घर में कलह होती है वहां लक्ष्मी चली जाती हैं, पर मैंने अपने जीवन में ऐसे व्यक्ति को देखा जो जीवन भर अपने परिवार को कष्ट देता रहा और धन बचाने के लिए फटे कपड़े पहनता रहा, फिर भी, फिर भी उसके पास लक्ष्मी बरसती रही, ऐसा क्यों? शास्त्र कहता है यद यद्दासी विशिष्टेभ्यो यच्चास्नासी दिने दिने, जो धन आप किसी को दान कर दें, जिस धन का आप भोग करें, बस समझ लीजिए वही धन आपका है, बाकी धन के आप रक्षक हैं। आपके प्रश्न का जवाब तो आपने खुद दे दिया। जिसने फटा कपड़ा पहना है, फटा पुराना चीथड़ा लपेटे घूम रहा है, वो लक्ष्मीपति कहां है? धन का नहीं, उस धन का वो रक्षक है। और कई बार आप अपने धन कहां जमा करते हैं? बैंक में, जहां धन आपकी, आप खुद यूज, यूज बैंक धन कर नहीं सकता, उसको रखेगा और आप भी उसका कुछ नहीं कर सकते। तो प्रकृति ऐसे लोगों को अवश्य दे देती है कि इसे खुद तो यूज करना नहीं, सुरक्षित रखेगा अपने पास, आने वाला कोई और उस धन का मालिक है, भोग करेगा।
अब रही बात कि जहां पर औरों को वो अपमानित करता हो, पीड़ित करता हो, निश्चय ही उसका प्रारब्ध बलि है और उस बलि प्रारब्ध के फलस्वरूप इस भोग को वो भोग रहा है और श्रेष्ठतम हमारे और आपकी नजर में वो श्रेष्ठ अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। लेकिन ऐसा है नहीं। जिस दिन उसका वो भोग, या यूं कहिए कि वो विशिष्ट कर्म समाप्त होगा, पाप जागृत होगा और वो पकड़ करके, गले से पकड़ करके अंदर डाल देगा, फिर राम नाम सत्य तो सबका होना है। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न मैं ले लेता हूं शशिकांत जी का। इन्होंने पूछा है कि रुद्राक्ष को चांदी में पहनना चाहिए या सोने में? सोने में हर चीज धातुनाम अस्मि कांचन, भगवान खुद कहते हैं कि धातुओं में सोना मैं हूं, तो सोने में रुद्राक्ष को धारण करिए। नहीं है तो चांदी में, और, और भी नहीं है तो धागे में, सबसे बढ़िया धागा, नहीं तो सबसे बढ़िया सोना। आपके पास जो वस्तु सुविधा से उपलब्ध हो। प्रेम कुमार जी ने कहा है, पूछा है कि श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति के लिए कोई विशेष हवन होता है क्या? होता है ना। अच्छे कर्म रूपी हवन, श्रेष्ठ कर्म करिए। कहावत है, बाढ़े पूत पिता के धर में और खेती उपजे अपने कर में। तो अपने संतति को संस्कारवान, ज्ञानवान और श्रेष्ठ पद पर देखना चाहते हैं तो श्रेष्ठ कर्म रूपी आहुति नित्य डालिए और दूसरे हवन की आवश्यकता नहीं। श्रेष्ठ कर्म रूपी आहुति डालते रहिए, संतति आगे बढ़ती जाएगी। कपिल गुप्ता जी ने पूछा है कि कम से कम नीलम कितने रत्ती का होना चाहिए। अब वैसे तो इसके लिए अपने वेट वगैरह उम्र को देख लेना चाहिए, लेकिन अगर अच्छे क्वालिटी का नीलम है तो कम से कम सवा पांच रत्ती तक का नीलम आप ले सकते हैं कम से कम। हालांकि उम्र कम है तो तीन सवा तीन रत्ती का भी हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उम्र अधिक होने की अवस्था में, यानी कि अगर 28 से 30 वर्ष की उम्र है तो कम से कम सवा पांच रत्ती का नीलम होना चाहिए। ये शिवम वर्मा जी का एक प्रश्न है कि हमारे घर के मुख्य दरवाजे पर कुआं है जो काफी पुराना है, इसे बंद करना है तो किसी विशेष पूजन के बाद ही इसे बंद करें या ऐसे ही पटवा दिया जाए? प्रार्थना कर लीजिए, इतने दिनों तक उस कूप ने जल दिया, जल प्रदान किया, जीवन दी। और हमारे सनातन धर्म में प्रत्येक वस्तु को, प्रत्येक चीज को जो जीवन दायिनी है उसे पूज्य माना गया है, तो उसका पूजन सामान्य विधि विधान से करके और उसे पटवा दीजिए। कूप खनन का मुहूर्त होता है पटवाने के लिए। हाँ, ऊपर से ढकवाइए मत, पटवा दीजिए। ढकवाना कभी ठीक नहीं होता, खाली जगह में प्रेत का वास हो जाता है, अतः खाली मत छोड़िए, उसे भर के तब बंद करवा दीजिए। आगे बढ़ते हैं। विवेक मित्तल जी ने पूछा है कि दुर्गा सप्तशती को पढ़ने का क्रम बताइए, किस तरह से इसको, किस क्रम से इसको पढ़ा जाए। देखिए, अगर प्रतिदिन आप इसका पाठ करते हैं तो आपको श्राप विमोचन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो फिर उस अवस्था में संकल्प, पहले तो आसन पर बैठ करके पवित्रादि होने के बाद, मार्जन करने के बाद संकल्प लीजिए पाठ का। इसके बाद कवच अर्गला किलक, इसके बाद रात्रि सूक्त का पाठ करिए, इसके बाद नवार्ण मंत्र का जप करिए और फिर इसके बाद, माफ करिएगा, इसके बाद नवार्ण मंत्र का जप करिए, फिर इसके बाद करना है आपको रात्रि सूक्त का पाठ, इसके बाद तेरहों अध्याय का पाठ, इसके बाद पुनः देवी सूक्त का पाठ, फिर नवार्ण मंत्र का जप और इसके बाद रहस्य रहस्य त्रय का पाठ और फिर अंत में क्षमापराध क्षमापन स्तोत्र का पाठ कर लीजिए। महेंद्र सिंह राठौर जी ने पूछा है कि बजरंग बाण का पाठ घर में करना चाहिए या नहीं, या कभी नहीं करना चाहिए। यह किसने कहा? बिल्कुल करना चाहिए, मैं घर में अपने करता हूं, आप अपने घर में करिए, बिल्कुल घर में ही करना चाहिए। कई लोग कहते हैं कि यहां सौगंध दिया गया है, क्या बोला गया है? भाई जब बच्चे कुछ नहीं करते तो कई तरह की बात कहते हैं। भगवान कृष्ण ने एक बार यह बात माता से कह दिया था कि मुझे तुम पराया मानती हो। ये पराया मानना भी तो मां के लिए उस समय बहुत बड़ी बात थी। तो सौगंध देने की कोई बात नहीं है यहां पर, बस प्रार्थना है, प्रार्थना का एक अलग तरीका है। तो आप बिल्कुल बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं। बिल्कुल इसको लेकर के बहुत सारे लोगों ने बड़ा मन में भ्रांति डाल रखी है और बड़ी प्रेम से इसको करना चाहिए, इसमें कोई भ्रांति वाली बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं। गोविंद ओझा जी ने पूछा है कि पितृदोष के लिए त्रिपिंडी श्राद्ध करें या पितृ तर्पण करें, और करें तो कब करें, अमावस्या को या फिर कभी और? देखिए मैं आपको बता देता हूं, अगर आप प्रत्येक वर्ष अमाव-, प्रत्येक अमावस्या को या ये जो पितृपक्ष आने जा रहा है, पितृपक्ष में पंद्रह दिन अपने पितरों को तर्पण नहीं करते, उनका तर्पण नहीं करते, तो एक बार त्रिपिंडी श्राद्ध कर लीजिए। अन्यथा सबसे उचित हो कि पितृपक्ष में पंद्रह दिन लगातार पितरों का तर्पण किया जाए, यह सबसे श्रेष्ठ है। और ज्यादा परेशानी है तो प्रत्येक अमावस्या को कर लीजिए, उससे भी शांति मिल जाएगी। तर्पण मार्ज-, तर्पण करने से शांति मिल जाती है। सुखराम गहलोत जी ने पूछा है कि कुंडली के हिसाब से लड़की के माता-पिता कौन होते हैं, मां या सास, पिता या ससुर? पहले तो आपको बता दूं कि लड़की के माता-पिता वही होते हैं जैसे आपके माता-पिता। कुंडली का चतुर्थ और दसम भाव लड़की के लिए भी वही है, लड़की अलग थोड़ी है कोई। सास और ससुर जैसे आपकी कुंडली में विचार होगा वैसे लड़की की कुंडली में विचार होगा। लड़की दूसरे घर में जाती है क्योंकि सीधी सी बात है, सृष्टि के सृजन में उनका योगदान अमूल्य है और उन्हें एक दो घरों को का बनाया गया है। प्रकृति ने ऐसा निर-, निर-, निर्माण कर रखा है। हो सकता है आने वाले समय में ऐसा वक्त आ जाए कि लड़कियां अपने ही घर रहेंगी, लड़के जाएंगे, तो उस समय आप किसके लिए पूछेंगे और क्या पूछेंगे? उस समय भी माता-पिता वही रहेंगे, माता-पिता बदलने वाली थोड़े हैं कभी। वो दू-, दिन दूर नहीं है जब लड़कियां अपने ही घर रहेंगी और लड़के विवाह करके वो ब-, लड़कों को विवाह करके ले जाएंगी, तो उस समय में स्थिति क्या होगी? यही होगी, वो अपने ससुराल में होंगे और फिर आप ये पूछ रहे होंगे कि लड़कों के लिए जो है कौन सा घर देखा जाए उनके माता-पिता का, वही देखा जाएगा जो सबका देखा जाता है।
ये राहुल महादेव चौरसिया जी ने पूछा है कि वक्री ग्रह यदि चलित चक्र में शत्रु राशि से अपनी राशि में पहुंच जाए तो उसका बल और प्रभाव कैसा पड़ेगा? बिल्कुल बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। प्रायः इसको लेकर के लोगों के मन में भ्रम होता है। जन्मांक चक्र में कई बार लोग राशि के लिए भी पूछ लेते हैं कि राशि बदल तो नहीं गई। चलित चक्र का अर्थ है, पहले जान लीजिए कि हम उस ग्रह के प्रभाव को देखते हैं, वो ग्रह कहां का फल दे रहा है, न कि उसने घर बदल दिया। वो ग्रह वहीं पर बैठा जन्मांक चक्र में जहां बैठा दिखाई पड़ रहा है उसी घर में माना जाएगा। लेकिन जब हम उसके प्रभाव का विचार करेंगे, फलाफल का विचार करेंगे, तो चलित चक्र में भाव कुंडली में जिस घर में वो बैठा दिखाई पड़ेगा, बस ये कहा जाता है कि उस भाव का फल देगा। तो आपने कहा कि चलित चक्र जन्मांक चक्र में वो शत्रु राशि में दिखाई पड़ रहा है, लेकिन चलित चक्र में खुद की राशि में आ गया है, तो सीधी सी बात है उसके प्रभाव में वृद्धि होगी, वो आपको खराब फल नहीं देगा क्योंकि वो फल अपने घर का दे रहा है। अंजू राजेश जी ने पूछा है कि क्या महाविद्याओं में से जो महाविद्या मां तारा हैं उनकी साधना कठोर मंत्र जप घर में कर सकते हैं क्योंकि ये उग्र देवी हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। गृहस्थाश्रमियों के लिए साधना पहले तो गुरु की देखरेख में करनी होगी ये साधना, और घर में ही कर सकते हैं आप, इसके लिए आपको अलग कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, बस गुरु की देखरेख में करनी होगी। इसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। ये महेश कुमार जी ने पूछा है कि कुंडली में कोई एक ग्रह, कोई एक भाव या भावेश जिसकी पूजा जीवन भर करने से सारे ग्रह अनुकूलित हो जाएं या जीवन को अनुकूलित करने में मदद करें, क्या कुंडली में ऐसा भी कोई भाव है जिसका दान हमें नहीं करना चाहिए? कुंडली में कोई एक ग्रह, अपने लग्न और लग्नेश को देखिए, वही आपके व्यक्तित्व में है। वैसे तो मैं प्रायः आपको एक बताया हुआ हूं कि जन्म कुंडली में मुख्य ग्रह का चुनाव कर लेना चाहिए, वो मुख्य ग्रह कौन है और उस मुख्य ग्रह को बलवान बना, बना लेने से आपका सब कुछ उसी के चलते हो जाएगा। एक दूसरा, इस बात का आज तक मेरी समझ में नहीं आया कि दान किसका देना है और किसका नहीं देना। अगर मैं ज्ञान दान कर रहा हूं तो कुंडली के पंचम स्थान से ज्ञान का दान और उच्च शिक्षा नवम भाव से, जो भाग्य का भाव होता है, उससे देखा जाता है। तो क्या मैं अपने भाग्य का दान आपको रोज कर रहा हूं? अगर कर रहा हूं तो मैं रोज करने को तैयार हूं। अगर मेरे भाग्य दान से आप सबों का अगर कल्याण होता हो, आपका जीवन सुखद होता हो, तो आप करिए, उस भाग्य दान के फलस्वरूप आपको पुनः और भाग्य प्राप्त हो जाएगा। और ऐसा कोई भाव, भाव नहीं होता जिसका दान नहीं करना। अगर दान करना है, दान क्या करेंगे? मदद करनी है, जो जरूरतमंद है उसे जाकर के मदद करिए उसकी।
हेरम्ब निगम आर्य जी ने पूछा है, हनुमान चालीसा की एक पंक्ति है, और देवता चित्त न धरई धरही हनुमत से ही सर्व सुख करई। इसका आशय इन्होंने बताया है कि और किसी देवता को अपने चित्त में न धरें, न बसाएं। तो बिल्कुल ठीक है, हनुमान जी को तो आपने बसा लिया ना, हनुमान जी को बसा लिया और हनुमान जी के चित्त में राम जी हैं, हनुमान जी के हृदय में राम जी हैं, तो सबको तो आपने बसा लिया, अब किसको बसाना चाहते हैं? हनुमान जी को आपने अपने हृदय में डाला और उनके हृदय में राम जी हैं, तो आपने किसी, और मैं तो आपको कहता हूं आपको हनुमान जी को भी नहीं बसाना, क्योंकि ये बात तुलसी बाबा कह रहे हैं, वो अपने हृदय में हनुमान जी को बसा रहे हैं, तो उनके हृदय में कौन आ गए? तो हनुमान जी के साथ साथ राम जी भी आ गए। हमारी तो इतनी क्षमता ही नहीं कि सीधे सीधे हम हनुमान जी को पकड़ लें, तो फिर तो हम तो तुलसी बाबा को ही अपने हृदय में बसा लेते हैं, और तुलसी बाबा आएंगे तो उनके हृदय में हनुमान जी हैं और हनुमान जी के हृदय में राम जी हैं, सब एक साथ आ गए। यही तो संत की कृपा, संत की महिमा। उन्होंने उस परम पिता को पकड़ रखा, उन्हें छू लीजिए, सब काम बन जाएंगे। आशीष कहारे जी ने पूछा है, कहारे जी ने पूछा है कि किसी भाव में ग्रह की महत्ता अधिक है या नक्षत्र की, क्योंकि विंशोत्तरी में महादशा नक्षत्र के स्वामी से ही चलती है। मैं आपको बता देता हूं कि नक्षरति इति नक्षत्र, जो चलता न हो, जो स्थिर हो, वो नक्षत्र है। और भाव, भाव में बैठे ग्रह, अब आपने पूछा कि भाव में बैठे ग्रह की, तो निश्चय ही उस भाव में बैठे ग्रह की महत्ता। देखिए, घर तो स्थिर है, दिल्ली का, दिल्ली में जो प्रधानमंत्री आवास या राष्ट्रपति आवास है वो तो स्थिर है, लेकिन जब उसमें कोई आ जाता है तो उसकी महत्ता और बढ़ जाती है। राष्ट्रपति का भवन निश्चय ही दर्शनीय है, लेकिन जब उसमें कोई राष्ट्रपति आ जाता है तो वो और जगमग जगमग हो जाता है। जब ही कोई नया बदलता है तो उसकी साफ सुथरा, उसका, उसको साफ सुथरा किया जाता है, उसको और नया बनाया जाता है। तो जैसे ही नया बनाया जाता है उसकी क्षमता बढ़ जाती है। तो ग्रह के होने से उसका प्रभाव बढ़ जाता है और ग्रह ही का वहां प्रभाव विशेष माना जाएगा। ये राहुल मिश्र जी ने पूछा है कि कुंडली से कैसे जाने कि जीवन, उसके जीवन साथी के आने से उसका जातक का भाग्योदय होगा या संतान के जन्म के बाद। पहले तो आप संतान भाव के मालिक को देखिए किस भाव में बैठे हैं, सप्तम भाव यानी पत्नी भाव के मालिक को देखिए किस भाव में बैठे हैं। यदि पत्नी भाव के स्वामी जाकर के बैठे हो भाग्य भाव में तो निश्चय ही विवाह के बाद भाग्योदय होगा। जिस भाव में बैठे हो निश्चय ही विवाह के बाद उस भाव से संबंधित प्रभाव में वृद्धि हो जाएगी। उसी तरह से संतान यानी उस भाव, उस भाव के स्वामी और उसके कारक से यह जरूर विचार किया जा सकता है और विचार किया जाता है। आगे बढ़ जाते हैं। यह प्रश्न तारा पटेरिया जी, इन्होंने पूछा है कि अगर हमारे पितरों से कोई गलती हुई हो तो कितनी पीढ़ी तक उसका प्रभाव होता है तथा उसका उपाय करें, क्या उसका उपाय करें।
देखिए, श्राप अगर किसी ने दिया है तो श्राप पीढ़ी दर पीढ़ी पीछा नहीं छोड़ती। एक रास्ता है कि उस धन को किस चीज पर श्राप किया गया है, धन पर किया गया है या उस वंश को ही श्रापित कर दिया गया है। क्योंकि मैं प्रमाण तो नहीं दूंगा, मेरी आंखों के सामने इसका जीवंत प्रमाण उपलब्ध है कि ऋषि के श्राप के द्वारा आज भी परेशानियां वहां दिखाई पड़ती हैं। तो अगर श्राप दिया किस चीज को गया है, धन को दिया गया है तो धन को त्याग दिया जाए तो श्राप समाप्त हो जाए, लेकिन वंश को ही श्राप दे दिया तो वो वंश दर वंश पीड़ित करेगा। लेकिन हमेशा याद रखिए कि हर श्राप में श्राप देने वाला अपनी तपस्या डालता है, उसी की प्रार्थना की जाए, उससे क्षमा मांगा जाए तो निश्चय ही आने वाली एक दो पीढ़ियों के बाद उस श्राप का प्रभाव समाप्त हो जाएगा या कम हो जाएगा। मिहिर जोशी जी ने पूछा है कि अगर लग्नेश कुंडली में संपूर्ण रूप से अस्त हो जाएं तो क्या जातक पर प्रभाव उसका नहीं पड़ेगा? देखिए, अस्त होने का अर्थ बार बार मैं बताता हूं कि इसका यह अर्थ बिल्कुल नहीं है कि वो ग्रह प्रभावहीन हो गया। अस्त होने का यह अर्थ है कि वो किसी और के प्रभाव में, यानी राजा के प्रभाव में आ गया है, ग्रहों के राजा सूर्य के प्रभाव में आने के चलते वो अस्त हो गया, लेकिन इसका मतलब नहीं कि वो बिल्कुल शून्य हो गया। हां, उसकी शक्ति थोड़ी क्षीण अवश्य पड़ गई है, तो उसको बलाबल, उसका रत्न पहन करके, उससे संबंधित पूजा पाठ जप तप करके उसको बलाबल दिया जा सकता है। जॉनी कुमार जी ने पूछा है, क्या स्वयं को और भगवान को शाम के समय तिलक लगा सकते हैं पूजा करते समय? बिल्कुल लगा सकते हैं। सायं काल में अपने को भस्म का तिलक लगाना चाहिए, सूखा तिलक, गीला तिलक प्रातःकाल और सायंकाल सूखा तिलक लगाना चाहिए। हमेशा याद रखिए कि प्रातःकाल को का जो तिलक है वो <clears throat> गीला और सायंकाल का जो तिलक है वो सूखा होना चाहिए। तो भगवान को भी वही सूखा तिलक लगाना चाहिए। बिक्की बिक्की जी ने पूछा है कि सूर्य पर्वत पर झंडे का निशान हो तो क्या होगा? हथेली में यदि सूर्य पर्वत पर झंडे का निशान आपको दिखाई पड़ रहा है तो यह निश्चय ही बहुत श्रेष्ठ है और यह सफलता का सूचक है, बहुत अच्छा माना गया है। शिवम सिंह हर्ष जी का यह प्रश्न है कि अगर कोई व्यक्ति अपने पूर्वज के नाम से अपना व्यापार करना चाहे तो कर सकता है? अगर कोई व्यक्ति करता भी है तो इससे कोई हानि तो नहीं होगी व्यापार में? बिल्कुल नहीं होगी। हालांकि मैंने बताया था कि अपनी नाम राशि से जिस नाम को आप रखना चाहते हैं उस नाम की कणिका मिला लीजिए। ग्यारहवां हो सबसे बढ़िया, नौवां हो उसके बाद अच्छा, सातवां उसके बाद, उसके बाद पांचवां, फिर तीसरा। तो अगर नाम से आपके, आपके पूर्वज के नाम की कणिका अच्छी बैठती हो, बिल्कुल आप रख सकते हैं, बिल्कुल उनके नाम पर कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है।
धनराज झारिया जी ने पूछा है कि अगर पूजा पाठ करते समय भगवान का स्मरण करते हुए आंख बंद करने पर कोई आपत्तिजनक दृश्य दिखाई दे जाए तो क्या करना चाहिए? कुछ नहीं, बस दक्षिण कर्ण का स्पर्श करिए और प्रार्थना करिए। हमारा मन है, हमारे मन में बुराई आती ही है। याद रखिए कि बुराई से मत भागिए, बुराई से भागेंगे तो अच्छाई से भाग जाएंगे। बुराई और अच्छाई जुड़ी हुई है, बुराई और अच्छाई अलग है ही नहीं। तो मन में अगर आपके आपत्तिजनक आ गया ख्याल, ठीक है, आपके मन के कहीं कोने में दबा होगा, जैसे ही आपने आंख बंद किया मन में उभर आया, कोई बात नहीं, भगवान से पुनः क्षमा मांगिए, आगे बढ़ जाइए। उसके लिए कोई भी मन में ग्लानि करने की ज्यादा जरूरत नहीं है, क्योंकि ग्लानि करेंगे तो फिर असंतोष का जन्म होगा और असंतोष का जन्म हुआ तो पूजा पाठ का फल नहीं मिल पाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये रोहन शर्मा जी ने पूछा है कि भगवान और आदमी की आरती क्यों की जाती है? आरती, आरत कहते हैं दुख को, आरती करके, और आरती करके क्या करते हैं? माथे से लगाते हैं। भगवान की आरती करते हैं तो आरती करने के बाद माथे से लगाते हैं। क्या इसका अर्थ है? इसका एक अर्थ यह है कि आपको कोई दुख जो हो वो हमारे माथे आए। कितना उच्च विचार, कितना उच्च ख्यालात, और भगवान और भक्त की कितनी अद्भुत ये एकता, या यूं कहिए कि कितना प्रेम है इसमें कि हे प्रभु आपको जो कष्ट हो वो हमारे माथे आ जाए। आरती करने के बाद माथे लगाते हैं। और वैसे आम किसी को आरती करते हैं तो ये प्रेम के लिए भी है और विजय के लिए भी है कि आपकी सदा विजय हो। आरती उनके आपके कष्टों को मैं हर लूं, दुख को हर लूं। आगे बढ़ते हैं। नीरज साहू जी ने पूछा है कि पाप कर्मों से कमाया गया पैसा अगर पुण्य कार, कर, कार्यों में या जरूरतमंद पर खर्च किया जाए तो क्या इसका फल मिलेगा? बिल्कुल, धन में पाप और पुण्य थोड़ी लगा है, लेकिन उस किए हुए सुकृत कर्मों के कारण आप निश्चय ही सुख भोगेंगे, पर किए हुए बुरे कर्मों का फल कहीं नहीं जाएगा, वो तो भोगना ही होगा, क्योंकि नाभुक्तं क्षीयते कर्म जन्म कोटि सतैरपि, करोड़ों कल्प बीत जाए, जब तक अपने किए हुए कर्म का आप भोग नहीं भोग लेते वो कभी समाप्त नहीं होने वाला है। तो धन अच्छा या बुरा नहीं होता, वो तो उसको कमाने वाला अच्छा या बुरा होता है। तो आप उससे अगर अच्छा काम करते हैं तो निश्चय ही उसका पुण्य मिलेगा, लेकिन ये मत समझिएगा कि ये जो बुरा आपने किया था वो क्षय हो गया, वो वैसे की वैसी पोटली पड़ी हुई है, एक नई पोटली तैयार हो रही है। नई पोटली भी आप भोगेंगे, परंतु इसे भोगना होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है ये रीमा कुमार जी का है। जब औरत को माहवारी के दिनों में, जब कोई औरत मासिक धर्म के समय में पूजा न, न कर पा रही हो और उसके मंदिर में पूजा करने वाला कोई न हो तो क्या करना चाहिए? क्षमा प्रार्थी हो जाइए। वैसे तो प्रयास करिए कि कम से कम उतने दिनों के लिए समझा करके अपने पति को या अपने बच्चे को किसी को मना करके करवाइए, क्योंकि ये आपका कर्तव्य बनता है कि आपके देवता, आपके भगवान यदि भूखे रहेंगे तो फिर आप खाइएगा कैसे, और अगर आप भोजन करिएगा तो भोजन कैसे अंदर जाएगा, क्योंकि आपके भगवान भूखे हैं।
इतना प्रेम तो उनसे होना ही चाहिए। तो मुझे लगता है कि ये प्रयत्न करिए कि कोई बच्चा दो मिनट के लिए वहां पर बाहर खड़े हो जाइए मंदिर के दूर, आप बच्चे को बता दीजिए जो उससे बन पाए वो जल चढ़ा दे, फूल चढ़ा दे, जो रखा है वैसे ही रख दे, एक नियम पूर्ण हो जाए केवल, उससे भी काम चल जाएगा। तो बच्चा ही घर का कोई कर दे, पति को हाथ जोड़ करके मना लीजिए कि दो मिनट के लिए बस कर दीजिए, बिना श्रद्धा के ही कर दीजिए, कर दीजिए। खुशबू कुमारी जी ने पूछा है कि महादशा, अंतर्दशा और गोचर में से जीवन पर किसका कितना असर होता है। ये तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे आपके जीवन में किसी अच्छे ग्रह भाग्येश की महादशा चल रही हो और उसमें लाभेश अथवा पराक्रमेश का अंतर हो, बढ़िया हो गया, या कर्मेश का अंतर हो, बढ़िया हो गया। अब उसमें महादशा गोचर में भी गुरु आपकी कुंडली में भाग्य भाव से संचरण करने लगे तो ये निश्चय ही बहुत श्रेष्ठ है। वैसे ही अंतर्दशा, महादशा अकारक ग्रह की या अष्टमेश की चल रही हो, उसमें सप्तमेश या द्वितीयेश या तृतीयेश का अंतर आ जाए और साथ ही साथ गोचर से दो या तीन ग्रह अष्टम स्थान में संचरण कर लें तो ये जानलेवा सिद्ध हो जाता है। ये तीनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। शीतल सागर जी ने पूछा है कि तुलसी के पेड़ के नीचे शिवलिंग शिवलिंग रख शीतल सागर जी ने पूछा है कि तुलसी के पेड़ के नीचे शिवलिंग रख सकते हैं, अगर नहीं तो क्यों? आप रहें अच्छे जगह पर और शिव जी को रख दें तुलसी के पेड़ के नीचे। तुलसी तो भगवती है, पौधा है, वो उस, उनको जो है जल चाहिए, सूर्य का धूप चाहिए, इसलिए उनको गमले में रखा जाता है, बाहर रखा जा सकता है। लेकिन बाबा को क्यों? उनको तो कम से कम एक अच्छा जगह दीजिए। अपने घर का सबसे बढ़िया जो स्थान है उन्हें देना चाहिए। बाहर गमले में पड़े हुए हैं, घर का बच्चा खेलते हुए आया और कुछ उठा लिया, कुछ उस पर डाल दिया, डालने को तो तुलसी जी में भी डालेगा तो दोष है, और वो दोष बच्चे को नहीं, उस घर के सदस्य को लगेगा। लेकिन कम से कम शिवलिंग उनको कम से कम एक अच्छा जगह दीजिए, घर का सबसे बढ़िया जो जगह है वो बाबा को प्रदान कीजिए। याद रखिए कि परमात्मा बिंब है और हम उनके प्रतिबिंब हैं, हम उनकी छाया हैं। अगर हमारे माथे पर तिलक और ऐसा तिलक चाहिए जो चमकता रहे तो उन पर लगाइए, यहां पर अपने आप लग जाएगा और वो चमकता भी रहेगा। अपने पर लगाते रहे और उन पर नहीं लगाया तो उसमें चमक नहीं आएगी कभी, याद रखिएगा। पुष्कर मिश्र जी ने पूछा है, समस्त प्रकार के भय को दूर करने का उपाय बताइए और आत्मविश्वास बढ़ाने का भी। आत्मविश्वास बढ़ जाए तो भय दूर हो जाएगा, तो आत्मविश्वास कैसे बढ़े? भगवान सूर्य नारायण की कृपा से आत्मविश्वास बढ़ाइए, उनकी आराधना करिए, उनको जल प्रदान करिए।
उनको जल देने से, उनको अर्घ्य देने से आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, और आपका आत्मविश्वास अगर बढ़ेगा तो भय तो अपने आप दूर हो जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, चलते चलते हम आखिरी पड़ाव पर आ चुके हैं। समय आप देख रहे हैं, अधिकाधिक संख्या में जितना हो सकता था प्रश्न लेकर के हाजिर हुआ। अपने ज्ञानानुसार, अपने सामर्थ्यानुसार आपके प्रश्नों का मैंने जवाब दिया। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। कल पुनः एक नए विषय के साथ आप सबके सम्मुख हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।